So hello guys, welcome to my channel Teju Silai tutorial. आज हम कटोरी वाला ब्लाउज़ सीखने वाले हैं, तो चलिए फटाफट से इसका पैटर्न बनाकर रेडी कर लेते हैं, जिसके लिए हमें कुछ इस तरह से पेपर की ज़रूरत पड़ेगी। पेपर को मैंने सिंपली फोल्ड किया है कुछ इस तरह से। सबसे पहले हम लेंगे ब्लाउज की लेंथ, कुछ इस तरह से चौदह इंच की लेनी है। एक्स्ट्रा मार्जिन यहाँ पर ऐड नहीं करना है क्योंकि इसमें ऑलरेडी ऐड है। तो सिंपल तरीके से चौदह इंच की हमें इस तरह से लेंथ लेना है। सवा पाँच इंच का हमें यहाँ पर मार्जिन लगाना है। शोल्डर का आप देख सकते हैं, आप पाँच इंच भी ले सकते हो, लेकिन मैंने कुछ इस तरह से सवा पाँच लिया है, ये ज़्यादा कंफर्टेबल है। सवा पाँच इंच की कुछ इस तरह से हमें ऊपर की ओर लाइन ड्रॉ कर लेना है। आर्मोल की लाइन जो है हमारी, वो भी हमें सवा पाँच इंच के समथिंग लेना है। सवा पाँच इंच पर हमें निशान लगाना है। स्केल की सहायता से एक लाइन हमें कुछ इस तरह से ड्रॉ कर लेना है। आपकी कोई भी फिटिंग हो, यानी कि आपकी अगर बत्तीस फिटिंग हो तो उसका हमें कुछ इस तरह से एक चौथाई भाग ले लेना है। बत्तीस का एक चौथाई भाग आठ होता है, तो हम इस तरह से आठ पर निशान लगा लेंगे। आठ इंच पर हमें इस तरह से निशान लगा लेना है। देन कुछ इस तरह से आर्मोल की जो लाइन है उसे हम इस तरह से मिला देंगे। अब हम नीचे लेंगे कमर में। कमर की फिटिंग आपकी कोई भी हो उसका हमें एक चौथाई भाग लेना है। जैसा कि मेरा एक चौथाई भाग कुछ इस तरह से साढ़े छः इंच के समथिंग आ रहा है, तो वो मैं यहाँ पर निशान लगा लूँगी। नीचे की ओर कुछ इस तरह से निशान लगाने के बाद हम स्केल या फिर टेप की सहायता से दोनों निशानों को आपस में मिला देंगे। तो आप देख सकते हैं, सबसे पहले हमने इस तरह से टेप लिया, टेप की सहायता से दोनों निशानों को कुछ इस तरह से रखा। देन मैंने इस तरह से डॉट डॉट किया। अब हमें क्या करना है, ये जो हम कट कर रहे हैं ये पीछे वाला साइड है, पीछे टक्स आता है गाइस, आधे आधे इंच के दो हमारे टक्स आते हैं, इसलिए एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन हम यहाँ पर ऐड करेंगे, क्योंकि जो हमने नीचे वाली मार्जिन ली थी वो तो हमारी फिटिंग के हिसाब से एक चौथाई भाग था, तो एक्स्ट्रा मार्जिन मैंने नीचे की ओर ले ली है। अब हम दो इंच की एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। ये देखिए हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे, हमारी दो से तीन यहाँ पर सिलाई लगेगी, तो ये जो एक्स्ट्रा मार्जिन है सिलाई में चला जाएगा। ये देखिए, और ये जो एक इंच हमने सेंटर में एक्स्ट्रा मार्जिन ली थी वो छोटे छोटे दो टक्स आएंगे उसमें चला जाएगा और हमारा जो ब्लाउज है परफेक्ट कटिंग में कट हो जाएगा। तो ये देख देख सकते हैं आप, पीछे वाला जो मैंने निशान अच्छी तरह से लगा लिया है, तो दो इंच के मार्जिन पर थोड़ा डार्क में इस तरह से निशान लगा कर यहाँ पर स्केल की सहायता से लाइन ड्रॉ कर लेंगे हम, ताकि ये अच्छी तरह से कट सके। तो ये देखिए, ये जो हमारा पार्ट है रेडी हो चुका है। अब हम नेक कर लेते हैं। दो इंच की चौड़ाई पर निशान लगाना है हमें। देन कुछ इस तरह से छः इंच का भी आप नेक ले सकते हो या फिर छः इंच से बड़ा भी आप यहाँ पर नेक ले सकते हो। तो मैंने पहले आपको छोटा सा नेक ड्रॉ करके बताया है।
ये देखिए, ऊपर अगर हमने चौड़ाई दो इंच की ली है तो नीचे आप इस तरह से ढाई इंच की ले और राउंड शेप में इस तरह से दे दें। अगर आपको बड़ा नेक लेना है तो नौ इंच पर निशान लगाए, आप नौ या फिर साढ़े नौ इंच का यहाँ पर नेक ले सकते हो। तो मैंने कुछ इस तरह से ढाई इंच की चौड़ाई ली है, देन इस तरह से गोलाई यहाँ पर दे दी है। अब हम क्या करेंगे, टक्स लेंगे। टक्स चार इंच पर हमें यहाँ पर निशान लगा लेना है कुछ इस तरह से, और लेंथ भी हमें चार इंच के समथिंग रखना है। एक लाइन हम ड्रॉ कर लेंगे। देन आधे इंच से भी कम हमें आइट साइड इस तरह से ड्रॉ कर लेना है ताकि हम छोटा सा यहाँ पे टक्स लगा सकें। अब हम आर्मोल देख लेते हैं। आर्मोल की जो हमारी गोलाई है वो पीछे की डेढ़ इंच होती है और आगे की एक इंच होती है। तो दो डेढ़ इंच पर इस तरह से सेंटर में हम निशान लगाएंगे और ये देखिए इस तरह से निशान मैंने लगा लिया है। अब हमारी जो गोलाई है यहाँ पर हल्के हाथों से यहाँ पर गोलाई हम दे देंगे। ये देखिए दो इंच की एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़कर हमें गोलाई दे देना है, क्योंकि दो इंच की जो एक्स्ट्रा मार्जिन है वो तो सिलाई में चली जाएगी, इसीलिए यहाँ पर इस तरह से हमें गोलाई दे देना है। तो चलिए फटाफट से फ्रंट नेक भी हम कट कर लेते हैं, यानी कि फ्रंट वाला पोर्शन हम कट कर लेते हैं। गाइस अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो जल्दी से जल्दी कर दीजिएगा। तो ये देखिए इस तरह से मैंने चौदह इंच की लेंथ ले ली है, सवा पाँच इंच का मैंने नेक ले लिया है। सवा पाँच इंच की यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ हम कर लेंगे। जैसा हमने बैक वाला कट किया ना गाइस, वैसा ही हमें फ्रंट वाला थोड़ा बहुत इस तरह से निशान लगाकर कट करना है, जिसके लिए हमने कुछ इस तरह से फिटिंग का एक चौथाई भाग आठ ले लिया है और यहाँ पर एक लाइन हम ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए नीचे भी हम इस तरह से साढ़े छः इंच पर निशान लगाएंगे। जो भी आपका कमर का हिस्सा हो उसका एक चौथाई भाग निशान लगा लेंगे कुछ इस तरह से। स्केल के सहायता से ड्रॉ कर लेंगे। जैसा भी हमने पीछे किया है वैसा ही हम इस तरह से आगे की ओर कर रहे हैं, आप देख सकते हैं। दो इंच की एक्स्ट्रा मार्जिन हमने ली थी बैक पार्ट में, तो फ्रंट पार्ट में भी दो इंच की एक्स्ट्रा मार्जिन हम ले लेंगे इस तरह से। देन इसको भी स्केल की सहायता से हम ड्रॉ कर लेंगे। तो फटाफट से शॉर्टकट में हम इस तरह से जो हमने पहले किया वही यहाँ पर भी कर रहे हैं, कोई ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। तो यहाँ पर बस डिफरेंट ये है कि यहाँ पर आपने इस तरह से एक इंच की गोलाई देना है कुछ इस तरह से। ये देखिए थोड़ा सा, ये देखिए यहाँ पर हमने इस तरह से हल्के हाथों से राउंड शेप देना है। ये देखिए अब आती है कटोरी और तिरे की बारी। ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है गाइस। यहाँ पे आप थोड़ा सा ध्यान दें। ये देखिए सबसे पहले हमें नेक लेना है। नेक की जो चौड़ाई है वो दो इंच के समथिंग ही रहेगी। लेंथ हमने छः इंच के लिए फ्रंट नेक के लिए और चौड़ाई हमें नीचे वाली साढ़े दो यानी कि ढाई इंच के समथिंग यहाँ पर लेना है। और इस तरह से हमें एक चौकनी बॉक्स निशान लगा लेना है और यहाँ पर इस तरह से गोलाई दे देना है ताकि हमारा जो नेक है अच्छे से राउंड शेप में बन सके। तो मैंने अच्छी तरह से गोलाई यहाँ पर दे दी है। अब हम क्या करेंगे, नीचे वाली जो पट्टी है वो कट करेंगे, जिसके लिए हमें कुछ इस तरह से सवा तीन इंच पर हमें निशान लगाना है। ये देखिए, साढ़े तीन इंच नहीं, सवा तीन इंच पर हमें यहाँ पर निशान लगाना है। देन इस तरह से सेंटर में टेप को लेना है और पौने तीन इंच पर हमें निशान लगाना है। ये देखिए, यानी कि ढाई से थोड़ा सा ज़्यादा पौने तीन इंच पर और यहाँ पर भी पौने तीन इंच पर हमें निशान लगा लेना है। अब तीनों निशानों को हमें आपस में मिला लेना है। आप स्केल की सहायता से या फिर थोड़ा बहुत चौक की सहायता से या फिर डॉट डॉट करके आप मिला सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर स्केल की सहायता से आधी लाइन ड्रॉ कर लूँगी। देन ऊपर की ओर जो उठा हुआ पोर्शन है उसे हाथों की सहायता से गोलाई दे दूँगी, कुछ इस तरह से। हमारी जो लाइन है कुछ इस तरह से कंप्लीट हो रही थी, लेकिन आगे की ओर थोड़ा उठा हुआ होता है, इसलिए हमने इस तरह से यहाँ पर गोलाई दे दी है। ये देखिए, अब आती है कटोरी की बारी, जिसके लिए हमें कुछ इस तरह से टेप लेना है और पाँच इंच पर इस तरह से निशान लगाना है। ये देखिए, पाँच इंच पर हमें यहाँ पर निशान लगाना है। अब टेप को उठाएंगे, सेंटर में ले जाएंगे, यहाँ पर भी पाँच इंच पर हमें निशान लगाना है। और थोड़ा सा ऊपर करेंगे, पाँच इंच पर निशान लगाएंगे यहाँ पर। अब जो हमने आर्मोल की एक इंच की लाइन खींची थी ना गाइस, वहाँ से हमें दो इंच के समथिंग लेना है। यहाँ से हमें दो इंच के बाद नेक से हमें साढ़े चार इंच पर निशान लगाना है। ये देखिए, और हमारी जो कटोरी की गोलाई है कितनी परफेक्ट से ड्रॉ हो चुकी है। तो चलिए थोड़ा सा डार्क करने के बाद हम बाद में इसे कट कर लेंगे। और यहाँ पर थोड़ा सा गैप है, यानी कि आधे इंच से भी कम, तो यहाँ पर भी हम इसी तरह से निशान लगा लेंगे, आधे इंच से भी कम। और ये देखिए सिमिलर साइज़ में यहाँ पर भी ड्रॉ कर लेंगे ताकि हमारी जो कटोरी है वो परफेक्ट आ पाए। चलिए फटाफट से कट कर लेते हैं। सबसे पहले हम फ्रंट वाला जो पोर्शन है उसे कट कर लेंगे। तो जो भी हमने ड्रॉ किया है उसी के ऊपर कैंची की सहायता से इस तरह से ड्रॉ कर लेंगे। ये देखिए ब्रा पट्टी सीधी सीधी हमें कट करना है। देन ये देखिए कटोरी को भी कुछ इस तरह से हमें कट कर लेना है। ये देखिए, और ये जो कटोरी हमने छोटी सी निकाली है इसे हम बाद में और थोड़ा बड़ा करेंगे, क्योंकि ये छोटी कटोरी ब्लाउज में डायरेक्ट अटैच नहीं होती है गाइस। तो कोई कोई क्या करता है, थोड़ा सा ये जो शोल्डर है ना डीप लेता है, लेकिन अगर आपने शोल्डर डीप कट नहीं किया है और डायरेक्ट सिलाई आप थोड़ी सी तिरछी लगा रही हो तो वो उसमें एडजस्ट हो जाता है। तो इसमें आप कट नहीं भी करोगे तो चलेगा। तो ये देखिए पीछे वाला पोर्शन भी हमारा कट हो चुका है, दोनों पोर्शन हमारे कटिंग हो चुके हैं। अब आती है कटोरी की बारी, जिसके लिए हमने क्या करना है, जो हमने सेंटर में कटोरी निकाली है उसी को एक कपड़े पे या फिर एक पेज पर रखना है। देन उसी कटोरी को ड्रॉ कर लेना है। सबसे पहले हमने कुछ इस तरह से ड्रॉ करना है। थोड़ा सा पोर्शन यहाँ बच चुका था तो उसे भी हम कट कर लेंगे, ये रह गया था कट करने का। तो देखिए ये कट हो चुका है। अब अच्छे से रखेंगे और जो कटोरी का नक्शा है उसे हम इस तरह से छाप देंगे।
कटोरी हमारी कुछ इस तरह से अच्छे से ड्रॉ हो चुकी है। आगे बढ़ते हैं। अब इसका सेंटर पॉइंट हमें देखना है। सेंटर में हम निशान लगा लेंगे ताकि हम अच्छे से टक्स लगा पाए। तो ये देखिए, इस तरह से सेंटर में हम निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद एक इंच यहाँ पर लेंगे, डेढ़ इंच के समथिंग हम पीछे की ओर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर डेढ़ इंच और यहाँ पर एक इंच। यहाँ पर हम सिर्फ आधा इंच लेंगे और यहाँ पर भी आधा इंच, क्योंकि इस सिलाई में और हुक पट्टी में यहाँ पर ये चला जाता है इसीलिए। अब हमें क्या करना है, नीचे की ओर डेढ़ इंच लेना है। परफेक्ट हमें डेढ़ इंच नीचे की ओर लेना है। सूत भर मेरा कम पड़ रहा है, लेकिन मैं कपड़े में यहाँ पर सूत भर बढ़ा लूँगी। तो ये देखिए, आधे इंच हमने यहाँ ज्वाइन किया, आधा इंच यहाँ पर हमने ज्वाइन किया। एक इंच के नीचे की ओर चौड़ाई थी, यहाँ पर हमने ज्वाइन कर लिया। टेप की सहायता से या फिर स्केल की सहायता से हमें इस तरह से मिला देना है। और ये जो लास्ट लाइन बाकी है ना, ये स्केल की सहायता से नहीं, हाथों की सहायता से यहाँ पर हमें गोलाई देना है और इस तरह से मिला देना है। और हमारी जो कटोरी है वो परफेक्ट ड्रॉ हो चुकी है। फटाफट से इसे हम कट कर लेते हैं कुछ इस तरह से। तो आप देख सकते हो आहिस्ता आहिस्ते और गोलाई देते हुए हमें इसे कट करना है। ये देखिए, इस तरह से कट करते हुए हमें आगे की ओर बढ़ना है। तो हमारी जो कटोरी है अच्छी तरह से कट हो चुकी है, जैसा कि आप देख सकते हैं। दोनों कटोरी हमारे अच्छे से कट हो चुकी है। हमारी जो कटोरी का टक्स है वो कम से कम ढाई इंच के समथिंग आएगा ऊपर की ओर। तो एक लाइन हम ढाई इंच पर निशान लगा लेंगे। एक इंच की हम चौड़ाई यहाँ पर दे देंगे, दूसरी तरफ भी एक इंच की चौड़ाई हम दे देंगे। दोनों निशानों को सेंटर वाली जो लाइन है उस पर हम मिला देंगे। ये हमारा हुआ टक्स वाला निशान। तो जब भी हम कटोरी अटैच करेंगे तो ये यहाँ पर हम टक्स लगाएंगे। अब आती है इस तरह से बरापट्टी की बारी। तो जिसके लिए हमें इस तरह से एक कपड़ा लेना है या फिर एक पेपर लेना है, उसके ऊपर हमें पुराने वाली जो पट्टी है उसे रखना है। देन इसकी जो लेंथ है ना गाइस, आधा इंच नीचे की ओर बढ़ा देना है और चौड़ाई इसकी कम से कम डेढ़ इंच के समथिंग पीछे की ओर बढ़ा देना है, ताकि जब हम लगाए तब बिल्कुल भी ये कम ना पड़े। तो आप देख सकते हो चौड़ाई हमें बढ़ाना है डेढ़ इंच के समथिंग और लेंथ हमें बढ़ाना है बस आधा इंच, ज़्यादा नहीं। तो ये देखिए इसी तरह से मैंने पेपर पे रख कर कट कर लिया है। इस तरह से फटाफट से कट कर लेना है और जो हमारा पैटर्न है अच्छी तरह से कट हो चुका है। तो चलिए फटाफट से ब्लाउज पे रख के पैटर्न को अच्छी तरह से कट कर लेते हैं, यानी कि ब्लाउज को कट कर लेते हैं। तो गाइस आप जैसा कि देख सकते हो ये जो वीडियो है कुछ ज़्यादा ही बड़ा बन रहा था, इसलिए मैंने अस्तर पे कटिंग और फिर ब्लाउज कैसे किस तरह से stitching करते हैं उसका वीडियो मैंने फुल बनाया हुआ है। ये वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो वही आने वाला है, तो आप ये वीडियो पूरा देखिएगा और इसके बाद मैंने आगे किस तरह से blousestretching किया है वो भी आप ज़रूर देखना। और फ़िलहाल के लिए आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो ना गाइस तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching next video.